एक कार्यकर्टा ने मुझे बहुत अच्छी तरह बताया कॉंग्रेस पार्टी के कार्यकर्टा ने राहूल जी कहता है मुझे राहूल जी ये कॉंग्रेस पार्टी में एक मुश्किल है दो तरीके के घोड़े होते हैं एक रेस का घोड़ा होता है दूसरा शादी का गोड़ा होता है ये आप कभी कभी कॉंग्रेस पार्टी क्या करती है रेस के गोड़े को शादी में भेज देती है और शादी के गोड़े को रेस में लगा देती है तो उसने कहा ये आप बंद करा दीजे रेस के गोड़े को आप रेस दोड़ाईए और शादी के गोड़े को आप शादी में भेजिए तो ये हमें गुजुरात में करना है जो रेस का गोड़ा है जो त्यार है दोड़ने के लिए त्यार है उसको रेस में लगाना चाहिए और जो हमारे शादी के गोड़े हैं, जो हैं, वो हैं, उनको हमें शादी में बहरात में नचा देना चाहिए, तो अब मेरा कहना है कि ये काम सीरिसली करना है, गुजरात के सीनियर नेताओं ने मुझे बस में कहा, मैं बता रहा हूँ आपको इंसाइट ट्रैक, मुझे बस में कहा कि राहुल जी, गुजरात में हमें 40 सीटे मिलेंगी, मैंने उनसे कहा, 40 नहीं हम चुनाव जीतने जा रहे हैं, और 16 सीट से हम चुनाव हा रहे हैं, अब तीन साल हैं, तीन महीने में हम फिनिश लाइन तक पहुँच गए थे, तीन साल में हम फिनिश लाइन को मतलब उदर पीछे छोड़ के निकल जाएंगे, हम मैं आपको यहां कह रहा हूँ, कि आप लोग गुजरात में, कितने साल बाद, तीस साल हो गए, 30 साल हो गए मैं आपको बता रहा हूँ मानो ना मानो आप में से 50% अभी मान रहे हैं और 50% कह रहे नहीं भी या नहीं होगा जो 50% मान रहे हैं मैं आपसे बात कर रहा हूँ जो 50% मान रहे हैं मैं आपसे बात कर रहा हूँ आप लड़ जाओ और ये बागी 50% बैठे हैं उनकी माइंड बदल दो नहीं अपार हो जाएगी सरकार बन जाएगी और मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि AICC की टीम राहूल गांदी मेरी बहन सारे के सारे सीनियर लेडर आपके साथ यहां खड़े होंगे आपके साथ मिलकर इनकी सरकार को तोड़ेंगे